नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Jharkhand में होने वाले पंचायत चुनाव के बारे में। कोरोना काल में Bihar पहला राज्य है जहां विधानसभा चुनाव के साथ ही अब पंचायत चुनाव कराए जाने की बात कही जा रही है। आपको बता दें कि अप्रैल से मई के बीच में Bihar में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव कराने की बात कही जा रही है। इसको लेकर प्रशासनिक स्तर पर तैयारियां शुरू हो गई है। इधर उम्मीदवार और मतदाताओं के बीच में आने जाने का कार्य शुरू हो गया है। Bihar के साथ ही Jharkhand में भी पंचायत चुनाव होने की बात कही जा रही है। Jharkhand में 2020 में ही पंचायत चुनाव होना था, लेकिन प्रशासनिक दिक्कतों के कारण यहां पंचायत चुनाव नहीं हो पाया है। ऐसे में आइए जानते हैं Jharkhand में कब होंगे पंचायत चुनाव। आपको बता दें कि Jharkhand में दिसंबर 2020 में ही पंचायत चुनाव होना था, लेकिन राज्य निर्वाचन आयोग ने मुख्य अधिकारी पद खाली होने के कारण चुनाव अटक गया है। सरकार इस पर लेट लतीफी की वजह से राज्य में पंचायती चुनाव का संकट खड़ा हो गया है। हालांकि राज्य निर्वाचन आयोग ने सरकार को पत्र लिखकर इस संबंध में सूचना दे दी है। इस स्थिति में राज्य को केंद्र सरकार से मिलने वाली वित्तीय सहायता से हाथ धोना पड़ सकता है। इधर चुनाव आयोग Jharkhand में होने वाले नगर निकाय चुनावों को अनिश्चित काल के लिए टाल दिया है। राज्य निर्वाचन आयोग ने पत्र लिखकर सरकार को बता दिया है कि यहां निर्वाचन आयुक्त से लेकर सचिव तक के पद खाली हैं। 2015 में हुए पंचायत चुनाव में 5 वर्ष का कार्यकाल दिसंबर में ही समाप्त हो गया। राज्य निर्वाचन आयोग में अधिकारी न होने की वजह से चुनाव कार्य भी बाधित हो रहा है। गौरतलब है कि इस स्थिति में राज्य में गांव की सरकार योजना कागजों पर ही सिमट कर रह जाएगी। सरकार द्वारा 2015 में निर्वाचित हुए जनप्रतिनिधियों का कार्यकाल न बढ़ाया गया है और न ही चुनाव को लेकर कोई नए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार राज्य निर्वाचन आयुक्त एन एन पांडे की नियुक्ति 16 जून 2017 को हुई थी। इनका कार्यकाल इस वर्ष 25 जून को समाप्त हो गया। उस समय से राज्य निर्वाचन आयुक्त का पद खाली है। नियम के अनुसार निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल 3 वर्ष या इस पद पर आसीन व्यक्ति की अधिकतम उम्र 64 वर्ष निर्धारित है, लेकिन इसके जाने के बाद से आयोग में किसी तरह की नियुक्ति नहीं की गई है। दरअसल राज्य सरकार ने निर्वाचन आयोग के प्रति गंभीरता नहीं दिखाई, जिस वजह से पिछले 6 महीने में राज्य निर्वाचन आयुक्त का पद खाली है। इधर मुखिया संघ का कहना है कि जब तक पंचायत चुनाव सरकार नहीं कराती है तब तक के लिए उन्हें अवधि विस्तार दिया जाए, जिलाधिकारियों के हाथ में न दिया जाए पावर। संघ का कहना है कि पिछले 10 साल में 10 करोड़ से अधिक राशि केंद्र सरकार ने पंचायतों में विकसित करने के लिए मिली है। तीसरी दफा चुनाव के बाद 15वें वित्त आयोग से फिर बड़ी राशि मिलेगी। वर्ष 2015-16 से लेकर वर्ष 2019-20 में छह हजार 46 करोड़ चौदहवें वित्तीय वर्ष में मिले हैं। इस बार पंद्रहवें वित्तीय वर्ष में राशि में भी इजाफा होने की संभावना है, लेकिन चुनाव नहीं हुए तो केंद्रीय मदद रुक जाएगी। इससे गांवों के विकास पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। Jharkhand सरकार मुखिया संघ की मांग पर विचार कर रही है। यह देखा जा रहा है कि जनवरी से पहले सप्ताह तक कार्यकाल बढ़ाया जा सकता है या नहीं, या इस तरह के प्रावधान हैं या नहीं। इस पर सरकार ने स्पष्ट करते हुए कहा है कि चुनाव जल्द ही कराया जाएगा। 2015 के त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में राज्य के मुखिया में 4402, जिला परिषद क्षेत्र के जो उम्मीदवार थे उनमें 545, पंचायत समिति सदस्यों की संख्या 5423 और ग्राम पंचायत सदस्यों की संख्या 5430 पदों पर चुनाव होने हैं। इन चुनावों के लिए क्षेत्र के पुनर्निर्धारण को लेकर मतदाता सूची तैयार करने की प्रक्रिया निर्वाचन आयुक्त के निर्देश पर कई महीनों पहले शुरू हो गई है। मतदाता सूची बनने की प्रक्रिया भले ही शुरू हो गई हो, लेकिन अभी भी लोगों के मन में यही चल रहा है कि Jharkhand में मतदान कम होगा। देश और दुनिया से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही वीडियो के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।